दोस्तों, यदि आप ट्रेडिंग की शुरुआत करना चाहते हैं, share market में इंटरेस्टेड हैं, तो जब हम लोग मन बनाते हैं कि अब हम ट्रेडिंग शुरू करेंगे या फिर अब हम share market में एंट्री लेंगे, तो जब हम लोग सीखने के बाद जब आते हैं एंट्री मारने वाली जब बात आती है तो मन में बहुत सारे विचार आते हैं कि जब हम लोग प्ले स्टोर को खंगालते हैं ना, तो बहुत सारी एप्लीकेशन हम लोग के सामने आती हैं ट्रेडिंग से रिलेटेड, जैसे कि Groww app, angel one, Zerodha, Upstox, Dhan app और ऐसी बहुत सारी ऐप आती हैं। तो आखिर इनमें से जो शुरुआती बिगनर हैं उनके हिसाब से कौन सी ऐप बेटर होगी? और बेटर के साथ साथ सबसे बड़ी बात ये हो जाती है कि बहुत सारी ऐप है ना जो ब्रोकरेज चार्ज बहुत ज़्यादा काटती हैं, बहुत ज़्यादा काटती हैं और अकाउंट ओपनिंग चार्ज भी बहुत ज़्यादा काटती हैं। तो इन सबको देखते हुए कौन सी ऐसी ऐप बेटर है जिनमें अकाउंट ओपन करने का शुल्क बिल्कुल जीरो है, ब्रोकरेज चार्ज बिल्कुल कम लगने वाला है, ऐसी कौन सी एप्लीकेशन है? तो दोस्तों आज की इस video में ना इसी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे और पांच trading app में से हम लोग छाटेंगे कौन सी best trading app है हम लोगों के लिए और किस पे ट्रेड करना सबसे स-, मतलब सरल है, आसान है और चार्जेज वगैरह किस पे कम लगते हैं। तो हम सब कुछ लाइव बताएंगे स्क्रीन पे चल के। तो बिना किसी देर के हम इस video में बढ़ेंगे आगे। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। लाइव स्क्रीन पर चलते हैं और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है। दोस्तों यदि यहाँ पे हम बात करें ना तो बहुत सारी एप्लीकेशन हमें trading platform पे मिल जाती हैं। जैसा कि आपको क्लियर करना चाहूँगा, जब हम ट्रेड शुरू करना चाहते हैं तो हमें किसी न किसी में डीमेट अकाउंट खोलना पड़ता है। जैसे कि बैंक में पैसा रखना है तो किसी बैंक में खाता खुलवाना पड़ता है। ऐसे ही हमें ट्रेड करना है या share market में घुसना है तो कहीं न कहीं हमें डीमेट अकाउंट ओपन करवाना पड़ेगा। तो सौ से अधिक एप्लीकेशन आपको मिल जाएंगे गूगल के प्ले स्टोर पर, जो आ, मतलब यहाँ पे रजिस्टर्ड ऐप हैं, सभी के सभी रजिस्टर्ड ऐप हैं। बट यदि हम बात करें दोस्तों, मतलब गूगल प्ले स्टोर पे जितने हैं लगभग लगभग सभी रजिस्टर्ड हैं। यदि बात करें ना मार्केट कैप्चर का, तो 90 परसेंट मार्केट चार पाँच चार ही ऐप मिलकर रखी हैं, जिसमें आती है Zerodha app, angel one, Groww app और अपस्टॉक। ये चार जो ऐप है ना 90 परसेंट मार्केट को पकड़ के रखी है, बकिया 10 परसेंट में सभी ऐप हैं। तो हम चर्चा भी इन्हीं चारों ऐप पे करेंगे और इन्हीं चारों ऐप के बारे में बारी बारी से आपको बताएंगे, ठीक ना। तो आइए उन चारों ऐप के बारे में पहले धीरे धीरे चर्चा कर लेते हैं, बारी बारी से आपको सारा कुछ बताते हैं। जैसे कि एक बार हम इंटरफेस दिखाना चाहेंगे आपको, जैसे कि अपस्टॉक, groww ऐप और यहाँ से हमारी आ जाती है जीरोधा ऐप और यहाँ पे angel one. यही सारे लोग ना मार्केट को कैप्चर करके बैठे हुए हैं, ठीक है। तो आइए कुछ चीज़ें आपको बताते हैं जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है डीमेट अकाउंट ओपन करने से पहले, ठीक है। यदि बात करें हम groww एप्लीकेशन की, तो groww ऐप मार्केट में दोस्तों 2016 में आई है, जो काफ़ी अच्छा खासा अपना ग्रोथ भी कर रही है। यदि बात करें जीरोधा ऐप की, तो जीरोधा ऐप भी हमारी यहाँ पर काफ़ी मतलब सन 2010 के आसपास ही आ गई थी एप्लीकेशन, ठीक है। यदि बात करें angel one की, तो काफ़ी पुरानी ऐप है, उन्नीस सौ के आसपास ये ऐप आ गई थी। यदि बा, बात करें अप स्टॉक की तो अप स्टॉक भी 2009 के आसपास आ गई थी, ठीक है। अब बात आती है अकाउंट ओपनिंग चार्ज का कि अकाउंट ओपनिंग चार्ज किसमें कितना कितना लगता है। तो दोस्तों आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा, अकाउंट ओपनिंग चार्ज यदि बात करें तो ग्रो में बिल्कुल जीरो है, एक रुपये नहीं लगता है अकाउंट ओपनिंग चार्ज। यदि बात करें यहीं पे जीरोधा का, तो जीरोधा में दो सौ रुपये अकाउंट ओपनिंग चार्ज लगता है। और बात करें angel one में, तो angel one में भी अकाउंट ओपनिंग चार्ज नहीं है। बात करें अप स्टॉक में, तो अप स्टॉक में भी ना दोस्तों कभी-कभी लोग भी चार्ज डेढ़ सौ रुपया प्लस जीएसटी ले लेते हैं। यह तो अकाउंट ओपनिंग चार्ज हो गया। अब बात आती है ब्रोकरेज चार्ज और भी बहुत सारे चार्जेज जो लोग काटते हैं, वो कौन कितना कितना काटता है। तो यदि बात किया जाए दोस्तों, जैसे इसमें जानते हैं क्या होता है, कुछ ऐसी ऐप हैं जो हमको मतलब जैसे गाइड करते हैं कि आप इस स्टॉक को बाई करो, ऐसे करो, तो उसका सर्विस चार्ज काटते हैं, बहुत सारे ऐप काटते हैं। तो इस तरह से यदि बात किया जाए इस तरह की चार्जेज की, तो यहाँ पे अप स्टॉक जो है ना वो भी हम लोगों से चार्ज काटता है, angel one भी कुछ कुछ चार्ज काटता है, जीरोधा इन सभी में सबसे अधिक लगभग लगभग चार्ज ले लेता है। यदि बात करें ग्रो में, तो ग्रो बिल्कुल हम लोगों से नॉर्मल सा चार्ज लेता है, ठीक है। अब बात आती है हमारी कि किसकी कितनी मार्केट कैप्चर है, ठीक है। तो सारा कुछ क्लियर करूंगा, ठीक है। तो आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, यदि हम बात करें ना, एक एक ऐप के बारे में बात करेंगे। यदि मार्केट कैप्चर की बात करें तो जीरोधा ऐप की डाउनलोडिंग सबसे अधिक है, एक करोड़ के आसपास डाउनलोडिंग है, जिसमें से चौंसठ लाख एक्टिव यूजर हैं, नंबर वन पे आ जाती है इस मामले में। यदि बात करें ग्रो की, तो ग्रो, ग्रो ऐप में तिरपन लाख एक्टिव यूजर हैं, ठीक है। यदि यहीं पर बात करें अप स्टॉक की, तो अप स्टॉक में दोस्तों 28 लाख एक्टिव यूजर हैं। यदि बात करें angel one का, तो angel one में तिरालीस लाख एक्टिव यूजर हैं, मतलब सबसे कम अप स्टॉक में है, उसके बाद angel one में, फिर यहाँ पे ग्रो ऐप में, उसके बाद यहाँ पे नंबर वन पे आ जाता है अप स्टॉक में। बट चार्जेज वगैरह की बात करें तो अप स्टॉक सबसे अधिक हम लोगों से ले लेता है, ठीक है। तो यदि यहाँ पर हम बात करें और कई सारी बातें, तो आपको ज़रूर समझना चाहिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कुछ ऐसे ब्रोकर हैं, इन, इन्हें ब्रोकर बोलते हैं ऐप वालों को। तो जैसे कुछ ऐसे ब्रोकर हैं जो डिस्काउंट वाले हैं, कुछ ऐसे हैं जो ना जो फुल्ली मतलब सर्विसेज चार्जेज काटते हैं। तो डिस्काउंट ब्रोकर में आ जाता है ग्रो और angel one, ठीक है, दो ऐसे आ जाते हैं। और एक बात और आपको बताना चाहूँगा, बहुत सारे ऐप ऐसे हैं जो अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज भी काटते हैं, जैसे कि जीरोधा भी काटता है और angel one भी एक सौ अट्ठारह रुपये प्लस जीएसटी काटता है। यदि पचास हज़ार से ऊपर का रकम आप रखते हैं तब जीरोधा भी लेगा, angel one भी लेगा और अप स्टॉक भी कभी-कभी ले लेता है, ठीक है। और आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज ये लोग पचास हज़ार से ऊपर पर लेते हैं और ग्रो बिल्कुल जीरो लेता है, कुछ भी नहीं लेता है। नॉर्मली यदि आप ऑप्शन ट्रेडिंग वगैरह करते हैं तो उसमें नॉर्मली चार्ज लेता है, ठीक ना।
तो इस तरह से आप समझे होंगे। दोस्तों आपको एक बात और क्लियर करना चाहूँगा, यदि देखिए हम क्लियर क्लियर बताना चाहूँगा, अप स्टॉक में ज़्यादा यूजर हैं, क्यों हैं? जो मार्केट में पूरा मतलब मज चुके हैं, ठीक है, वह अप स्टॉक में है। जानते हैं क्यों? क्योंकि अप स्टॉक में यदि आपको बहुत बड़ा बड़ा इन्वेस्टमेंट करना है, जैसे कि 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख तक के, तो अप स्टॉक के साथ शिफ्ट होइए और वहाँ पे काफ़ी लोग हैं। और जैसे इसमें क्या होता है, यूआई इंटरफेस ना थोड़ा उसका कठिन है अप स्टॉक का। यदि बात करें groww ऐप की, तो groww ऐप यदि आप बिगनर है ना, शुरुआती दौर में है, तो सबसे बेहतरीन groww ऐप होती है। किस, क्योंकि इसका जो यूआई इंटरफेस है ना बिल्कुल नॉर्मल होता है और इसको सीखने, समझने और चलाने में बहुत ही आसानी आपको होगी और बहुत आसानी से इसको आप यूज कर सकते हैं। इसका यूआई इंटरफेस आसान होने की वजह से काफ़ी लोग इस पर ट्रेड करते हैं, नए लोग इसी से जुड़ते हैं। और मैं भी यही रिकमेंड करूंगा कि यदि आप नए हैं तो groww ऐप के साथ जुड़िए, क्योंकि यहाँ पे चार्जेस भी नहीं देने हैं और यूआई इंटरफेस इसके काफ़ी आसान है। और बात करें अप स्टॉक का, तो अप स्टॉक चार्जेस लेता है, उसके साथ साथ इसके जो यूआई इंटरफेस है ना यूज करने का, वो थोड़ा कठिन है। तो जब आप इसमें मज जाइए और सारे ऐप में, उसके बाद आप उसके साथ शिफ्ट हो सकते हैं। बाकी अब बात करें angel one का, तो वो भी नॉर्मल है, बट groww से तब भी कठिन पड़ता है और अप स्टॉक तो कठिन है ही, ठीक है। तो आपको बताना चाहूँगा, यदि दोस्तों ना आप यहाँ पे अच्छी खासी यदि ट्रेडिंग वगैरह यहाँ पे groww ऐप से सीख लेते हैं तो आप ना सेटल्ड होइएगा जीरोधा ऐप में। सॉरी मैं बार बार आप स्टॉक बोल दिया हूँ, जीरोधा ऐप में सेटल होइएगा या पहले groww में, और यदि अपर लेवल में आपको ट्रेडिंग करनी है तो जीरोधा में जाएगा। जब सब कुछ सीख जाएगा तब वहाँ पर सेटल होइएगा। शुरू में आपको groww ऐप ही यूज करना है यदि आप बिगनर हैं तो, ठीक है। और यदि आप बड़े इन्वेस्टर हैं, पहले से सीखे उखे हैं, तो आप यहाँ पर जीरोधा ऐप के साथ जा सकते हैं, ठीक ना। और अप स्टॉक का यूआई इंटरफेस कठिन है और angel one का भी थोड़ा नॉर्मल है, बट groww से तब भी कठिन है। तो मैं यही रिकमेंड करूंगा चारों ऐप में, और आप अपने अनुसार दोस्तों सर्च भी कर सकते हैं। जो भी नॉलेज था मैंने आपके साथ शेयर किया, जो भी जानकारी था, वीडियो अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ सपोर्ट करिएगा। और एक बात और आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, किसी भी ऐप को आप यूज करिएगा ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे तो उसके बारे में रिसर्च करके ही यूज करिएगा। और groww ऐप के बारे में दोस्तों आपने बहुत सारा सुना होगा, मैं यह नहीं है कि groww पे मतलब स्पेशल वीडियो बना रहा हूँ, नहीं, डेडिकेटेड वीडियो नहीं है। आप दोस्तों ना किसी भी बिगनर से पूछेंगे तो groww ऐप ही आपको सजेस्ट करेगा, जैसा मैंने भी सजेस्ट किया। बाकी यदि आप चाहें तो अपने अनुसार से जीरोधा में भी सेटल्ड हो सकते हैं। तो जो भी था नॉलेज शेयर करने का प्रयास किया, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, एक कोई कमेंट करिएगा यदि कोई सूचना आपको चाहिए, कुछ जानकारी चाहिए तो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।